Welcome back everyone to our brand new episode of Watchy News, जहां हम हॉलीवुड से रिलेटेड सभी तरह की छोटी से बड़ी Movies Updates एंड रूमर्स के बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, पिछली वीडियो में भी हमने इस वीक निकल कर आई काफ़ी अपडेट्स कवर की थी, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी हो जाने की वजह से हम उसमें इस मंथ का movie Calendar आपको नहीं बता पाए, इसलिए वो मिसिंग पार्ट हम आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। इसके साथ ही बहुत सी पुरानी मूवीज़ हैं जो फाइनली इंडिया में हिंदी में रिलीज होने जा रही हैं, जैसे कि Hitman 2007, Free Guy, Cold Pursuit and और भी बहुत सारी। तो इनकी रिलीज डेट जानने के लिए वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें। लेकिन उससे पहले दो एक छोटी मोटी अपडेट्स भी आई हैं कुछ मूवीज से रिलेटेड, उन्हें भी हम आगे इस वीडियो में कवर करेंगे। तो ऑब्वियसली अगर कुछ भी मिस नहीं करना चाहते वीडियो को एंड तक जरूर देखना। And with all that said, चलिए हमारी इस वीक की निकल कर आई सभी अपडेट्स का सिलसिला शुरू करते हैं। वेल, दोस्तों, इस वीक की हम मोस्टली अपडेट्स वैसे तो अपने पिछले एपिसोड में ऑलरेडी आपको दे चुके हैं। अगर वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक आपको ऊपर आई बटन में देखने मिल जाएगा। इससे पहले आपको उस वीडियो को चेकआउट जरूर करना चाहिए। खैर, सबसे पहले बात करें एमसीयू की, तो एमसीयू की अपकमिंग मूवी डॉक्टर स्ट्रेंज 2 से काफ़ी सरप्राइजिंग रूमर निकल कर आया है, जो है उस मूवी में लोकी सीजन 1 से मॉबियस और सिल्वी के दिखने का। वेल, रूमर्स के अकॉर्डिंग ये माना जा रहा है कि लोकी, वांडा विजन और स्पाइडरमैन नो वे होम के इवेंट्स लगभग सेम टाइम पर प्लेस करेंगे, जिनकी वजह से हमें डॉक्टर स्ट्रेंज 2 में मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस देखने मिलेगा। एंड यही वजह है कि इन सबकी करतूतों को डॉक्टर स्ट्रेंज अपने सीक्वल मूवी में ठीक करते नजर आने वाले हैं। इस मूवी में वांडा की कंफर्मेशन तो आ ही चुकी है, हो सकता है कि इसमें हमें लोकी, मॉबियस और सिल्वी भी देखने मिल जाएं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो इस वीक वीनम 2 से भी काफ़ी सारे न्यू बिहाइंड द सीन्स निकल कर आए हैं। मैंने स्क्रीन पर शेयर कर दूंगा, आप एक एक कर इन्हें देख सकते हैं। इन बिहाइंड द सीन्स के साथ इस मूवी को इंडिया में रिलीज होने से पहले इसके कुछ ऑफिशियल Indian Release पोस्टर्स भी रिलीज हुए हैं, जिन्हें तमिल, तेलुगु और हिंदी लैंग्वेजेस में रिलीज किया गया है। इसके साथ इटर्नल्स मूवी का ऑफिशियल Indian Release पोस्टर भी रिलीज हो चुके हैं, आप इन्हें भी एक एक कर स्क्रीन पर देख सकते हैं। एमसीयू से रिलेटेड लास्ट अपडेट की बात करें तो स्पाइडरमैन के ट्रेलर में दिखने वाला ये व्हाइट शर्ट एंड टाई पहना शख्स शायद चार्ली कॉक्स वाला डेयरडेविल माना जा रहा था, लेकिन आईमैक्स में प्ले किए गए इस ट्रेलर के एक्सटेंडेड कट में उस शख्स का रियल फेस भी रिवील हो चुका है एंड वो चार्ली कॉक्स नहीं है, बट स्टिल काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि वो हमें इस मूवी में भी देखने मिल जाएं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो Aquaman and the Lost Kingdom movie के शूट से जेसन मोमोआ ने अपने एक न्यू सूट के साथ ये फोटो अपने insta account पर शेयर किया है, जिसमें हम उन्हें एक ब्लू एक्वामैन सूट में देख सकते हैं। ये ब्लू सूट एक्वामैन की कॉमिक से लिया गया है, जिसे इस कैरेक्टर की काफ़ी अर्ली स्टेजेस में पहनाया जाता था। हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि कुछ रूमर्स आए हैं द सुसाइड स्क्वाड की एक new spin off series blood sport की प्रोडक्शन स्टार्ट होने के। वेल, तो जेम्स गन इस रूमर्स को फेक डिक्लेयर कर चुके हैं। जेम्स गन ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि फिलहाल तो वो सुसाइड स्क्वाड से रिलेटेड किसी भी न्यू प्रोजेक्ट पर काम नहीं कर रहे हैं, बट हाँ, वो ये भी डिक्लेयर कर चुके हैं कि उनकी Peacemaker series unofficially the Suicide Squad movie की एक सीक्वल है, जिसकी स्टोरी डायरेक्ट वहीं से कंटिन्यू करेगी। द बॉयज सीजन 3 के सेट से भी होमलैंडर के कुछ न्यू लीक्स निकल कर आए हैं, जिनमें हम होमलैंडर को हवा में उड़ता देख सकते हैं। इसकी शूटिंग अभी काफ़ी बची हुई है, बट इस सीजन नेक्स्ट ईयर हमें देखने मिल जाएगा।
तो बस इन्हीं कुछ अपडेट के साथ आपको बताता हूं मैं उन मूवीज़ के बारे में जो फाइनली बाकी कंट्रीज़ में रिलीज़ होने के बाद इस मंथ इंडिया में भी रिलीज़ होने जा रही हैं। जिसमें सबसे पहले तो है फास्ट एंड फ्यूरियस 9, जो कि ऑलरेडी सेकंड ऑफ September को इंडिया के ज़्यादा थिएटर्स में हिंदी में रिलीज़ हो चुकी है। नेक्स्ट मूवी है ब्लैक विडो। ये मूवी भी डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर थर्ड ऑफ September के दिन इंडिया में हिंदी, तमिल, तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज हो चुकी है एंड इसका एच डी प्रिंट भी अवेलेबल है। इसके बाद नेक्स्ट एमसीयू मूवी है शैंगची, जिसे थर्ड September को पूरे वर्ल्ड में सिर्फ थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा एंड ये मूवी अभी भी थिएटर्स में लगी हुई है। अगर आपने अभी तक इसे नहीं देखा तो बड़ी स्क्रीन पर इसे देखने में आपको काफ़ी ज़्यादा मजा आने वाला है। हमारी नेक्स्ट मूवी है द क्रूड्स 2, जिसे फाइनली इंडिया में हिंदी, तमिल और तेलुगु लैंग्वेज के साथ 10 September को इंडिया के सभी थिएटर्स में रिलीज किया जाएगा। इंडिया में ऑलरेडी हिंदी में रिलीज हो चुकी द सुसाइड स्क्वाड एक बार फिर से बुक माई शो पर 16 September को रिलीज की जाएगी, जिसका मतलब है कि 16 September को आपको द सुसाइड स्क्वाड का एचडी प्रिंट भी देखने मिल सकता है। लिस्ट में नेक्स्ट मूवी है डोंट ब्रीथ 2, जो कि इंडिया में रिलीज होगी 17 September को एंड इसके साथ रायन रेनॉल्ड्स की फ्री गाय को भी इसी दिन यानी कि 17 September को इंडिया में रिलीज किया जाएगा एंड ये दोनों मूवीज हिंदी के साथ तमिल और तेलुगु लैंग्वेज में भी रिलीज होंगी। And in the last Lionsgate Play India पर 17 September को लियम नीसन की 2019 में रिलीज हुई action thriller movie Cold Pursuit को हिंदी में रिलीज किया जाएगा एंड 2007 में आई हिटमैन मूवी भी इतने सालों बाद फाइनली 24 September को लायंस गेट प्ले इंडिया पर हिंदी में रिलीज होने जा रही है। 2021 में आई heist drama movie the Misfit भी इसी प्लेटफॉर्म पर बहुत जल्द हिंदी में रिलीज होगी, लेकिन उसकी अभी कोई कंफर्म रिलीज डेट नहीं आई। तो बस वीडियो के एंड में इस मंथ के movie Calendar के साथ हम इस वीडियो को खत्म करेंगे, जिसमें मैं एक तारीख से लेकर थर्टीएथ ऑफ September तक कौन-कौन सी मूवीज़ और series रिलीज़ होने वाली हैं उन सबको मैं आगे के इस पार्ट में कवर करूंगा। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट ऑफ September से। तो सबसे पहले तो डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर अप मूवी की spin off series Duck Days English language में रिलीज हो चुकी है। Netflix पर शिकागो का सीजन 1 भी इसी दिन रिलीज हुआ है and how to be cowboys नाम की एक Netflix ओरिजिनल सीरीज भी फर्स्ट September को रिलीज की गई है। सेकेंड September को Netflix की क्यू फोर्स नाम की एक adult comedy animated series release हुई है, जिसके टोटल 10 एपिसोड्स एंड इसे हिंदी में भी रिलीज किया गया है। थर्ड ऑफ September को सीरीज जगत की सबसे ज़्यादा पॉपुलर सीरीज मनी हाइस्ट का season 5 volume 1 Hindi, Tamil, Telugu languages में रिलीज हो चुका है। थर्ड September को ही ऑस्कर विनर रह चुकी मूवी द फादर को लायंस गेट प्ले इंडिया पर इंग्लिश में रिलीज किया गया। Netflix पर What We Do in the Shadows का सीजन 3 भी थर्ड September को ही रिलीज हुआ एंड अपार शक्ति खुराना की हेलमेट मूवी भी इसी दिन डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज की गई थी। फिफ्थ ऑफ September को Netflix पर F one Dutch Grand Prix नाम की sports car racing series release हुई है और एट्थ ऑफ September को अमेरिकन क्राइम स्टोरी का सीजन 1 रिलीज होगा। टेंथ ऑफ September को लूसीफर का फाइनल सीजन 6 Netflix पर हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के साथ स्ट्रीम होना स्टार्ट होगा। एंड थर्टीन September को ऑस्कर आइजैक की romance drama movie Scenes from a Marriage सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज की जाएगी। फोर्टीन ऑफ September को Netflix की वाई द लास्ट मैन नाम की एक एक्शन थ्रिलर सीरीज रिलीज होगी एंड शायद से इसे हिंदी लैंग्वेज में भी रिलीज किया जा सकता है। September के नेक्स्ट हाफ पर आए तो इस मंथ 17 September को सेक्स एजुकेशन का सीजन 3 Netflix पर हिंदी लैंग्वेज में रिलीज होगा और इसी के साथ Netflix पर ही South Korean survival thriller series Squid Game भी इसी दिन रिलीज होगी। डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर सैफ अली खान की भूत पुलिस भी 17 September को रिलीज की जाएगी और इसी दिन तापसी पन्नू और राणा दग्गुबाती की Telugu horror series एनाबेल सेतुपति को भी स्ट्रीम किया जाएगा। उन्नीस September से तो आईपीएल स्टार्ट हो ही रहे हैं। इक्कीस September को द रेसिडेंट का सीजन फाइव और चौबीस September को the haunting of Hill House की तरह ही एक और हिंदी लैंग्वेज में horror thriller series Midnight Mass release होगी। सत्ताईस September को फैमिली गाय का सीजन ट्वेंटी और द सिम्पसन्स का सीजन थर्टी थ्री भी रिलीज होगा। दस September को जेम्स वान की मैलिग्नेंट मूवी थिएटर्स में हिंदी में और एच मैक्स पर इंग्लिश में रिलीज की जाएगी। दस September को ही Netflix action thriller movie Kate भी हिंदी इंग्लिश में रिलीज होगी और बाईस September को Netflix की ही Freida Pinto starrer mystery movie the Intrusion भी रिलीज होगी। पंद्रह September को Netflix पर सैम राइमी की fictional magical drama movie Night Books Hindi English में रिलीज की जाएगी। एंड इन द लास्ट दस September को अमेजन प्राइम पर द वॉयर्स नाम की एक रोमांस थ्रिलर ड्रामा मूवी सिर्फ इंग्लिश में स्ट्रीम होना स्टार्ट होगी। और बस इन्हीं के साथ हमारा इस मंथ का लगभग पूरा मूवी एंड series Calendar खत्म होता है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और इनमें से किस न्यूज़ को लेकर या अपकमिंग मूवी और सीरीज़ को लेकर आप सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें नीचे comment करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ इन डेट्स को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और आगे भी ऐसे ही अगर हॉलीवुड से पूरी तरह अपडेटेड रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और साइड में दिए गए बेल आइकन को दबाकर हमारे चैनल की सभी नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इसके साथ आप हमें हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं जल्दी एक और न्यू वीडियो में कुछ और एक्साइटिंग न्यूज़ और न्यू मूवीज़ के साथ। Till then take care, over and out.